NCERT ने जो बदलाव किए हैं उनकी जरूरत क्यों पड़ी, अब आइए ये जानना बहुत जरूरी है। जो बदलाव हुआ वो हमने बता दिया, बिना लाग लपेट, बिना राजनीति के। अब आप सब जानते हैं कि क्या-क्या हटा है, क्या-क्या बचा है। अब ये क्यों हुआ, NCERT के जो डायरेक्टर हैं प्रोफेसर दिनेश प्रसाद सकलानी, उनसे हमने बात की, आइए सुनते हैं।
कोविड नाइन्टीन हुआ था और कोविड नाइन्टीन के बाद सबको पता है कि किस प्रकार मेंटल ट्रॉमा में हमारे बच्चे और ख़ुद पेरेंट्स और पूरा देश था। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक था बहुत बड़ा, जिसने कि जनजीवन को झकझोर दिया था। तो ऐसी स्थिति में हर तरफ से ये प्रयास किया गया कि इससे उभरा जाए और इसको उबारने की स्थिति में बच्चों को उबारना जरूरी था। हमें पता है कि स्कूल बंद रहे, क्लासेज नहीं चली, लर्निंग लॉस हुआ, टाइम का भी लॉस हुआ। तो उसको पूरा करने के लिए हर तरफ से ये व्यू बना कि हम कंटेंट लोड टेक्स्ट बुक का कम करें। तो पिछले गत वर्ष जो है ये कंटेंट लोड कम करने के लिए NCERT ने तमाम विशेषज्ञों की समितियां बनाई और हर विषय में बनाई। जितने भी विषय हैं, जितने भी पुस्तकें हैं, सबके बारे में अलग-अलग एक्सपर्ट्स कमिटीज़ बनी और उन्होंने टेक्स्ट बुक को देखा और ये महसूस किया कि अगर कहीं भी कोई कंटेंट लोड कम किया जा सकता है टेक्स्ट बुक का तो करना चाहिए। तो जहां उनको लगा कि किसी एक क्लास में किसी विषय पर बात हो चुकी है तो उसको दूसरी क्लास में नहीं पढ़ाया जाए तो अच्छा है, क्योंकि बच्चों को कंटेंट लोड कम करना था, तो ये रेशनल तरीका था। तो उन्होंने बुक्स को रेशनलाइजेशन का प्रोसेस वो हुआ और उसमें वही चैप्टर उन पुस्तकों से हटाए गए जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी लेवल पे बच्चों ने पढ़े थे।
यानी जो मुगल इतिहास जो चैप्टर है उसको हटाने की बात इसलिए हुई क्योंकि वो पहले पढ़ाया जा चुका है, जा चुका है।
ऐसा है कि आप मुगल इतिहास की बात क्यों करते हैं या कोई भी क्यों करता है? हमने विज्ञान, गणित, हिंदी, अंग्रेजी सभी विषयों में किया है।
नहीं, निराला जी की कविता हटाई गई।
ये सब, सभी में ये पैमाना था कि जहाँ पर कोई भी कंटेंट लोड लग रहा है कि रिपीट हो रहा है, उसको एक्सपर्ट्स ने रिकमेंड किया है। कोई NCERT का अपना व्यू पॉइंट नहीं होता है। NCERT तो एक प्रोसेस रेशनलाइजेशन का प्रोसेस करती है, जब जरूरत पड़ती है टेक्स्ट बुक की करती रहती है। टेक्स्ट बुक का रेशनलाइजेशन होता रहता है, क्योंकि आप जानते हैं कि नई चीज़ें आती हैं, पुरानी चीज़ें रिडंडेंट हो जाती हैं कई बार, तो rationalisation process is a normal process. कोई इसमें अलग से कोई ऐसा प्रयास नहीं किया जा रहा है कि किसी को जानबूझ के हटाना है या नहीं हटाना। तो ये तो बिल्कुल एबनॉर्मल सिचुएशन थी, पेंडेमिक की सिचुएशन, उससे समाज को उबारना था, बच्चों को उबारना था, तो सिलेबस, अ, तो चेंज नहीं हुआ। टेक्स्ट बुक में ये सिफारिशें की गई कि ठीक है, इन चैप्टर्स को अगर हटा दें तो कोई नुकसान, लर्निंग लॉस बच्चों का जो है नहीं होने वाला।
आप सब जानते हैं, तीन महीने तक प्रिंट मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, सभी में पूरी तरह से पूरे देश को विश्वास में लिया गया और सभी को बताया गया और ये सब लोग इससे सहमत थे कि ये जो हुआ ठीक हुआ। अब लोग दोबारा इसको उठा रहे हैं तो ठीक है, उनको पता होगा क्यों उठा रहे हैं, वो प्रश्न हमसे पूछने का कोई मतलब है नहीं। देश जो है इक्कीसवीं शताब्दी में आ गया तो हम ये कहेंगे कि पुरानी किताबें हम पढ़ाते रहेंगे, समाज की आवश्यकता है, देश की आवश्यकता है। जब ये महसूस किया जाता है कि ठीक है अब इसमें हमें आगे और चीज़ें जोड़नी है जो विकास के हिसाब से या वैश्विक परिदृश्य और जो विज्ञान का विकास हो रहा है या जो भी शोध हो रही है, वो शोधों को ध्यान में रखते हुए जब भी महसूस किया जाता है तो उसमें शोध और जो तमाम चीज़ें आती हैं, इनपुट आते हैं, उसके आधार पे जब लगता है कि ये चेंज होना है तो पिछली बार तो पेंडेमिक का था ना, पिछली बार तो ये बहुत बड़ी देश की जिम्मेदारी थी और जो ये लोग प्रश्न पूछ रहे हैं, हम सबका दायित्व नहीं है कि हम बच्चों की इस परेशानी को समझते और उनको उबारते इस परेशानी।
हम्म, इस वजह से तो फिर तो।